Hello everyone, this Sachin Rana here, welcome to my new video. ये हमारे पास लास्ट पार्ट रहने वाला है जियो का, जहाँ पे हम लोग Tautomerism कवर अप करने वाले हैं। ठीक है, Tautomerism ऑफिशियली स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म का पार्ट बन के आता है, बट मैं इसको GOC के अंदर इसलिए करवाता हूँ because यहाँ पे आपके पास सारे GOC के ही चीज़ें लग रही होती हैं, तो एक बार में सब कंप्लीट हो जाता है। एंड स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में फिर बाकी रिमेनिंग पार्ट्स हम करते हैं, जैसे पोजिशनल, फंक्शनल जो बचता है। ठीक है, तो आज के लेक्चर में हम लोग Tautomerism करने वाले हैं। करते हैं स्टार्ट। स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ चीज़ें पता रहनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक मॉलिक्यूल लिया जो हमारे पास एक कार्बोनाइल है, फॉर एग्जांपल ये। अब इस कार्बोनाइल के रिस्पेक्ट में अगर मैं बात करता हूँ, कार्बोनाइल के रिस्पेक्ट में, तो जिसका बगल वाला कार्बन होता है वो हमारे पास कहलाता है अल्फ़ा कार्बन, ये वाला होता है बीटा कार्बन, ये वाला होता है गामा कार्बन। ठीक है, सिमिलरली अगर मैं इस कार्बन के रिस्पेक्ट में इधर बात करूं तो ये हो जाता है alpha carbon, beta carbon, gamma and delta. इस प्रकार से ग्रीक अल्फ़ाबेट्स दिए जाते हैं और कुछ भी नहीं। ठीक है, तो Tautomerism का मतलब क्या है? Tautomerism का मतलब है, अब लिख सकते हो नोट्स के अंदर, पॉइंट ऐड कर लीजिए, the isomerism which arises, the isomerism which arises, which arises due to the oscillation of, due to the oscillation of a monovalent, oscillation of a monovalent atom. Monovalent atom बोलने का मतलब क्या होता है? जैसे hydrogen, deuterium, tritium, fluorine, chlorine, bromine, ये सब मोनोवैलेंट है, वैलेंसी वन है basic. Monovalent atom is known as tautomerism, is known as tautomerism. एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमें पता रहनी चाहिए, अगर मैं सिलेबस के पॉइंट of व्यू से बात करूं तो हमारे सिलेबस में, तो JEE के सिलेबस में सिर्फ Keto Enol Tautomerism है। एक बार आप JEE Advance का सिलेबस खोल के देखिए, आपको मिलेगा हमारे सिलेबस में सिर्फ Keto Enol Tautomerism है, बाकी नहीं है। तो बाकी सब पे टाइम वेस्ट मत किया कीजिए। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर रहनी चाहिए। अब अगर मैं बात करता हूँ Keto Enol बोलने का मतलब क्या होता है, इसके ऊपर हम आएंगे थोड़ी देर में, लेकिन आपको नाम से थोड़ा बहुत पता चलना चाहिए। कीटो मतलब होता है कीटोन, समझ आ रहा है, and enol, ene plus ol, तो ईन बोलने का मतलब होता है डबल बॉन्ड एंड ऑल बोलने का मतलब होता है अल्कोहल। ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली आपके पास ketone plus ene and ol something will be involve. क्या होगा वो आपको अभी टाइम के साथ पता चल जाएगा। ठीक है, लिख लीजिए इसको पॉज करके।
सेकेंड पॉइंट ऐड करिए नोट्स के अंदर, देखिए tautomers are formed by tautomers are formed via tautomers are formed via tautomerism, via tautomerism which are in equilibrium, which are in equilibrium. इसका मतलब क्या, याद करिए जब मैंने resonance के टाइम पे आपको बताया भी था कि resonance एक हाइपोथेटिकल फिनोमिना होता है, लेकिन Keto Enol Tautomerism रियलिटी में भी ऑब्जर्व किया जाता है, इसलिए यहाँ पे इक्विलिब्रियम भी बन के आ जाएगा। कैसे कैसे होगा सब बताया जाएगा, बस ऐड कर लीजिए। अब जैसे मैंने पिछले पेज पे आपको बताया भी कि मोनोवेलेंट एटम का यहाँ पे हो रहा है, अ, हिलना डुलना, तो मोनोवेलेंट एटम्स क्या क्या होते हैं, जैसे hydrogen, deuterium, tritium, similarly fluorine, chlorine, bromine, iodine, ये सब हमारे पास मोनोवेलेंट एटम बन के आते हैं। ठीक है, ये तो सभी को पता है, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। ठीक है, अब अगर हम बात कर लेते हैं, लिखिए types of tautomerism, types of tautomerism. Types of tautomerism बोलने का मतलब क्या है, कितने प्रकार के टॉटोमेरिज्म हमारे पास होते हैं। वंस अगेन JEE के सिलेबस में सिर्फ Keto Enol Tautomerism ही एग्जिस्ट करता है, तो ज़्यादा लोड नहीं है, तो वो आप चीज़ आपके दिमाग में रहनी चाहिए। ठीक है, नंबर वन इसके अंदर ऐड करिए कटायनोट्रोपी, कटायनोट्रोपी, कटायनोट्रोपी। इसका मतलब क्या है, नाम से पता चल रहा है कुछ ना कुछ कटायन का इन्वॉल्वमेंट है, तो लिखिए in this case, in this case the oscillating atom, in this case the oscillating atom is a cation. In this case the oscillating atom, the oscillating atom is a cation. ठीक है, is a cation. Cationotropy भी दो प्रकार का होता है, एक होता है डाइयार्ड सिस्टम एंड एक होता है ट्राइआर्ड सिस्टम। ठीक है, ड्राई डाइयार्ड सिस्टम, ट्राइआर्ड सिस्टम। तो पहले तो इसके नीचे लिख लो नॉट इन सिलेबस। ठीक है, डाइयार्ड सिस्टम हमारे सिलेबस में नहीं है, वेरी इंपॉर्टेंट। ट्राइआर्ड सिस्टम हमारे सिलेबस में है एंड वही चीज़ हम बाद में जाके, मतलब आज ही बोलने वाले हैं, Keto Enol Tautomerism जो सिलेबस के अंदर बन। अच्छा, डाइयार्ड ट्राइयार्ड का मतलब क्या है?
अगर मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आपको बताना चाहूँ, वैसे तो अभी हज़ारों क्वेश्चंस करने वाले हैं हम, अगर मैं सिंपल लैंग्वेज बताना चाहूँ तो जो ट्रायड है मतलब समथिंग इज हैपनिंग, मतलब जो ऑसिलेशन हो रहा है वो between one and third atom हो रहा है। एंड सिमिलरली डायड सिस्टम बोलने का मतलब क्या है, जो कुछ हो रहा है वो हो रहा है बिटवीन वन एंड टू। आगे समझ, तो ट्रायड बोलने का मतलब है समथिंग, मतलब जो ऑसिलेशन हो रहा है that is between one and three, and dyad मतलब बिटवीन वन एंड टू। ठीक है, क्या मतलब है अभी पढ़ेंगे इसको, लिख लीजिए पॉज करके। ठीक है, सेकंड प्रकार का जो Tautomerism होता है, सिंस कटाइनोट्रोपी आपको बता दिया, तो ऑब्वियस सी बात है जो सेकंड वाला बनेगा वो बन जाएगा अनाइनोट्रॉपी, वो बन के आ जाएगा अनाइनोट्रॉपी। ठीक है, अनाइनोट्रॉपी में क्या हो जाएगा, जो अनायन होगा वो हो जाएगा ऑसिलेटिंग एटम। कटाइनोट्रॉपी में कटायन था ऑसिलेटिंग एटम, वेयर एज अनाइनोट्रॉपी में अनायन हो जाएगा आपके पास ऑसिलेटिंग एटम। ठीक है, वंस अगेन ऑब्वियस सी बात है ये हमारे पास सिलेबस में बिल्कुल भी नहीं है, दूर दूर तक नहीं है, कोई गलती से भी आपको पढ़ा रहा हो दूर से भाग जाइए वहाँ से। ठीक है, तो ये हमारे पास सिलेबस में नहीं है। तो मुद्दे की बात पे आते हैं, फोकस करते हैं ट्रायड सिस्टम के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पे हेडिंग डाल लीजिए, the triad system, the triad system, the triad system लिखिए इसके अंदर, the oscillating cation, the oscillating cation, the oscillating cation, cation oscillates between, oscillates between the group 1 and the group 3 position. The oscillating cation oscillates between the group 1 and the group 3 position. तो सिलेबस में यही है, एंड इसी की जो सब कैटेगरी है that is keto enol tautomerism, वो ही हमारे सिलेबस में, Keto Enol Tautomerism वो ही हमारे सिलेबस में है। ठीक है, लिख लीजिए पॉज करके, हजार बार ये टर्म बोल दिया मैंने Keto Enol Tautomerism, तो डायरेक्टली Keto Enol Tautomerism पे चल पड़ते हैं। ठीक है, काय को सस्पेंस रखना है, हेडिंग डाल लीजिए Keto Enol Tautomerism, हेडिंग डाल लीजिए मेरे भाई, Keto Enol Tautomerism, Keto Enol Tautomerism. ठीक है, अब लिखिए मत इसको, पहले समझिए कि हो क्या रहा है ताकि फील आ जाए कि चलने क्या वाला है। तो फॉर एग्जांपल डायरेक्टली एग्जांपल लेते हैं तब और अच्छी तरह समझ आएगा। फॉर एग्जांपल मैंने एक मॉलिक्यूल लिया, जो हमारे पास है ये, that is 2 butanone. इसको मैं रिएक्ट करवा रहा हूँ OH माइनस की प्रेजेंस में एक्वस मीडियम में, तो क्या प्रोडक्ट बन के आ रहा है ये पूछा गया है। ठीक है, 1 मोल ही ले रहा हूँ मैं हमारे एग्जाम्पल में, सब कुछ वन इस टू वन में। अब देखिए ध्यान से, अगर मेरे भाई मैं इसको रिएक्ट करवाता हूँ OH माइनस के साथ, क्या हो जाएगा? याद करिए एसिडिटी चैप्टर, ठीक है, तो वहाँ पे आपको पता है एसिडिक हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा। तो दो प्रकार के एसिडिक हाइड्रोजन्स हमारे पास मौजूद हो रहे हैं। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल मैंने इस वाले एसिडिक हाइड्रोजन को ले लिया, जब मैं इस वाले एसिडिक हाइड्रोजन को लूँगा क्या बन जाएगा? कॉन्जुगेट बेस बन के आ जाएगा। ये सबको समझ आ रहा है ना क्या चल रहा है? सिमिलरली अगर मैं राइट हैंड साइड वाला लूँगा तब हमारे पास कॉन्जुगेट बेस जो बन जाएगा वो ये बन जाएगा। सभी को समझ आ ही रहा है। अभी मैं दोनों के ऊपर नहीं जा रहा हूँ, अभी मैं एक ही लेना चाह रहा हूँ ताकि आपको कंसेप्ट एटलीस्ट समझ आ जाए। इसको मैं अभी के लिए साइड में ले लेता हूँ, होगा इसके साथ भी सेम, लेकिन पहले एक तो समझ लेते हैं फिर दूसरे के ऊपर आ जाएंगे। अच्छा ये बना, अब ये माइनस किस में होगा? ये माइनस हो जाएगा resonance में। लॉजिकली समझो, ठीक है, लॉजिकली समझो, ये बनेगा O minus H two. दोनों में से इस केस में resonance स्ट्रक्चर कौन सा ज़्यादा स्टेबल है? O minus is more stable than C minus, but अगर आपको ये बताया गया है Tautomerism का रीज़न तो वो गलत होता है। रीज़न क्या बताऊंगा मैं, तो ये बन जाएगा। अब सिंस एक्वस मीडियम है, माइनस है, तो जब वाटर आएगा वो रिएक्ट करेगा इसके साथ O minus के साथ, तो यहाँ पे हमारे पास बन के आ जाएगा C H two double bond C O H H two. तो आपको समझ आ रहा है Tautomerism हो क्या रहा है? Tautomerism कुछ भी नहीं है, सिंपल सा acid base reaction and combine कर दिया है resonance. देखो समझना ध्यान से इसको, बिल्कुल हो क्या रहा है। अगर मैं ध्यान से देखूं तो जो यहाँ पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है, यहाँ पे जो हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ध्यान से देखिए, निकाला OH माइनस निका, निकाला ना, OH माइनस ने इस H plus को निकाला, फिर बाद में वापस आ गया, तो क्या हो जाएगा, इसने H plus वापस दिया, इसको मैं अभी के लिए कुछ HA बोल लेते हैं हवा में। तो यहाँ पे वाटर मतलब क्या है, एक OH तो पहले से है, उसने जो HA निकाला है वो वाटर है, तो जो H plus है वो इस O minus साथ रिएक्ट कर लेगा तो OH बन के आ जाएगा। कौन सा था ये? A, A वाला हाइड्रोजन था। तो आपको समझ आ रहा है चल क्या रहा है? देखिए तो ये जो हाइड्रोजन है वो ऑसिलेट कर रहा है बिटवीन, देखना ध्यान से, 1 2 3।
वन टू थ्री, देखिए पहले वन पे था, बाद में थ्री पे आ गया। आईयूपीएसी वाली नंबरिंग नहीं है, ये समझाने के लिए कि bit first and third group के बीच में माइग्रेट कर रहा है। समझ आ गया क्या चल रहा है? तो सिंस first एंड थर्ड ग्रुप के बीच में माइग्रेट कर रहा है, इसलिए हम इसको बोलते हैं ऑसिलेट कर रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं ट्रायाड सिस्टम, ट्रायाड सिस्टम। और जैसे कुछ लोगों को यहाँ पे डाउट होगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है, तो यहाँ पे भी सेम स्टेप्स हो जाएंगे। पहले तो resonance करवा दीजिए, अब बोले कि resonance नहीं करवाया डायरेक्टली जोड़ दे तो फिर तो फ़ायदा नहीं हुआ ना, ठीक है, फिर तो कोई नई चीज़ बनी नहीं आपके पास। ओके, तो यहाँ पे बन जाएगा C H three C O minus double bond C H H three. अब वाटर आ जाएगा आपके पास। समझ आया या नहीं आया क्या है? सिंपल सा खेल है, ये बन गया, समझ आया? अब इन्हीं चीज़ों को हम बोलते हैं इनॉल। stability के ऊपर आएंगे, पहले समझ तो लो हो क्या रहा है। तो यहाँ पे ईन है एंड एल्कोहल है, इसलिए इसको बोल देते हैं ईन प्लस ऑल मतलब इनॉल। सिमिलरली यहाँ पे ईन है प्लस एल्कोहल है तो हो जाएगा इनॉल। यहाँ पे कार्बोनाइल है इसलिए इसको बोल देते हैं कीटो। तो Keto Enol Tautomerism यही होता है, ठीक है, Keto Enol Tautomerism. पहले तो ये सब लिख लीजिए पॉज करके, उसके बाद समझते हैं कि हो क्यों रहा है टॉटोमेरिज्म, ठीक है। टॉटोमेरिज्म इसलिए नहीं हो रहा है, अगर आपको कोई ऐसा रीज़न बताया गया है यहाँ पे resonance है या डबल बॉन्ड बन रहा है या क्या ये सब, ठीक है, वो रीजंस नहीं है, या stability ऑफ माइनस चार्ज है, नहीं। एक्चुअल रीज़न क्या है, बिल्कुल ध्यान से समझना। एक्चुअल रीज़न Tautomerism का ये होता है कि सिंपल सा एसिड बेस रिएक्शन हो रहा है और कोई रीज़न नहीं है, ठीक है, सिंपल सा एसिड बेस रिएक्शन हो रहा है, इसको ध्यान से समझना, ठीक है, because दुनिया का कोई भी एसिड बेस रिएक्शन होता है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है अगर दोनों में से कोई भी एक चीज़ स्ट्रॉन्ग हो। समझ आ रहा है? स्ट्रॉन्ग हो। ये चीज़ आपको आयनिक इक्विलिब्रियम के टाइम पे पढ़ाई जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप स्ट्रॉन्ग प्लस स्ट्रॉन्ग लोगे हमेशा फॉरवर्ड, स्ट्रॉन्ग प्लस वीक लोगे तो भी फॉरवर्ड, वीक प्लस स्ट्रॉन्ग लोगे तो भी फॉरवर्ड, ठीक है। नहीं, वो सबसे हमें यहाँ पे मतलब नहीं है, मुद्दे की बात पे आते हैं। अगर हम ऑर्गेनिक के पॉइंट of व्यू से बात करें तो since O minus is more stable than C minus, इसलिए Tautomerism पॉसिबल हो सकता है अगर अल्फा हाइड्रोजन्स मौजूद हो रहे हो। क्या आपको समझ आ रहा है ना? अगर एसिडिक अल्फा हाइड्रोजन मतलब ये नहीं है अल्फा हाइड्रोजन, ये भी गलत पढ़ाया जाता है। अल्फा हाइड्रोजन मतलब एसिडिक हाइड्रोजन्स प्रेजेंट होने चाहिए।
ठीक है। जैसे कार्बोनाइल के लिए एसिडिक हाइड्रोजन हो जाता है बगल वाला, इसलिए हम अल्फा बोल देते हैं, लेकिन resonance के टाइम पे, Space Tautomerism के टाइम पे हम एसिडिक हाइड्रोजन बोलना ही हमेशा प्रेफर करेंगे। अब एक और चीज़ समझना, लॉजिकली सोचो कि क्या कीटो ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए या इनॉल ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए? क्या कीटो ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए या इनॉल ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए? एक्चुअल में हमारे पास keto is generally more stable than enol. Generally नहीं, मतलब अगर मैं बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात करूं तो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो कीटोन की हमेशा ज़्यादा रहती है सी डबल बॉन्ड सी, मतलब जो यहाँ पे सी डबल बॉन्ड सी बन रहा है, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ है। तो अगर मैं बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात करूं तो कीटोन की जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो मेरे भाई सी डबल बॉन्ड सी से ज़्यादा है, इसलिए जनरली जो मॉलिक्यूल्स हैं वो कीटो फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। आ रहा समझ? ठीक है, सिंपल सा stability का रीज़न है। तो आइए पॉज करके लिख लीजिए पहले एंड फिर थ्योरी ऐड करिए नोट्स के अंदर। Number one, number one point, tautomers aren't, tautomers aren't resonance structures of each other. Tautomers aren't resonance structures of each other, of each other. Second लिखिए, tautomers are in equilibrium, tautomers are in equilibrium, equilibrium. Third point लिखिए, generally, generally the keto form is, generally the keto form is more stable, is more stable, more stable because of the bond order reasons, sorry, bond strength reason. Okay? Generally keto form is more stable than the enol form because of the bond order, bond strength reasons. Fourth point लिखिए, they cannot be separated from each other. Tautomers cannot be separated from each other.
from each other. क्या आपको इसके पीछे का लॉजिक समझ आ रहा है? सिंपल सा रीज़न है ना भाई, अगर मेरे पास R goes into P है, आप किसी एक को हटा दोगे तो इक्विलिब्रियम में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, केमिकल इक्विलिब्रियम के बेसिक्स। अच्छा लिखिए fifth point, acidic hydrogens, acidic hydrogens जिसको कार्बोनाइल की लैंग्वेज में हम बोल देते हैं अल्फा हाइड्रोजन्स, ठीक है, alpha hydrogens should be present. लेकिन जैसे मैं आपको दिखाऊंगा अभी Space Tautomerism के टाइम पे, ज़रूरी नहीं है कि अल्फा हाइड्रोजन हो, ठीक है, दूर वाले भी काम चला सकते हैं बिकॉज वो resonance, ठीक है। ये आपके पास थियोरेटिकल पॉइंट है, आई होप आपने लिख लिया हो। आगे चलते हैं, अब क्वेश्चंस ट्राई करते हैं इसके ऊपर। क्वेश्चन की हेडिंग डाल लीजिए और इसी में सब भाई ढंग से करने हैं अभी, ठीक है। अब आएगा खेल। Draw all the possible tautomers, draw all the possible tautomers, tautomers and decide, and decide, decide the most, most मतलब more stable ones, and decide the more stable ones, ठीक है। जैसे जो हमने पहला ही क्वेश्चन लिया था, अगर मैं इसमें ध्यान से देखूं तो इसके क्या-क्या टॉटोमर बन सकते हैं, ठीक है। ये हाइड्रोजन ले लेते हैं, इधर से इधर, हाइड्रोजन ऑक्सीजन पे गया। देखो अगर आपको पूरा रिएक्शन नहीं करना तो ऐसे भी सोच सकते हो, ठीक है। एंड ये वाला बॉन्ड इधर से इधर गया, तो क्या बन के आ जाएगा, तो हमारे पास बन के आ जाएगा ये OH। सिमिलरली अगर मैं राइट हैंड साइड वाले हाइड्रोजन से Tautomerism करवा दूं, करवाइए, हमारे पास ये OH बन के आ जाएगा। अब अपन के पास तीन टॉटोमर्स एग्जिस्ट कर रहे हैं, अब हमारे पास तीन टॉटोमर्स एग्जिस्ट कर रहे हैं। मोस्ट स्टेबल कौन सा हो जाएगा? मोस्ट स्टेबल तो कीटो ही हो जाएगा, रीज़न तो आपको पता ही है क्यों, ठीक है, पिछले पेज पे ही बताया है। अगर मैं बात करता हूँ बिटवीन बी एंड सी, तो मेरे भाई दोनों में क्या डिफरेंस है? डबल बॉन्ड की पोजीशन का डिफरेंस है। डबल बॉन्ड की स्टेबिलिटीज कैसे डिसाइड होती हैं, याद आ रहा है या नहीं आ रहा है? hyperconjugation. तो यहाँ पे आपके पास इस डबल बॉन्ड के ऊपर दो अल्फा है, इस वाले के ऊपर छः अल्फा है, इसलिए सी ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमारे पास इनॉल ही है, दोनों के दोनों इनॉल आपके पास बन के आ रहे हैं। क्लियर है ना सभी को? पॉज करके लिख लीजिए। नेक्स्ट नंबर बी के ऊपर चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है C H three, C double bond O, H two, बेंजीन। ट्राई करिए इसको। सी, देखो सब के सब टॉटोमर बनाओ, मतलब बिगिनर लेवल पे पूरे के पूरे टॉटोमर्स बनाओ जो पॉसिबल हो सकते हैं, मोस्ट वाला मत बनाओ। ओके, अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं बी वाले के लिए बात करूं तो बी वाले में आपको समझ आ रहा है दो तरफ से पॉसिबल है। अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड वाले की तरफ से ले लेता हूँ, इधर से इधर, इधर से इधर, तो यहाँ पे हमारे पास बन के आ जाएगा H two double bond O H H two, H मतलब फिनाइल मतलब बेंजीन। सिमिलरली अगर मैं राइट हैंड साइड वाले हाइड्रोजन से करूं, बिकॉज ये भी तो एसिडिक हाइड्रोजन है, करवाइए, यहाँ से बन के आ जाएगा ये मॉलिक्यूल। अगर मैं ध्यान से देखूं तो पहली बात मोस्ट स्टेबल कौन सा होगा, अगर मैं इसको ए बोल लेता हूं तो बी बोल लेते हैं, इसको सी बोल लेते हैं, तो ए तो मोस्ट स्टेबल होना ही चाहिए। अब अगर हम बात करते हैं बिटवीन बी एंड सी, तो बी एंड सी में क्या हो जाएगा, बी एंड सी में यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक्स्ट्रा resonance हो रहा है, तो resonance की वजह से ये वाला इनॉल ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, तो ए सी एंड बी बन के आ जाएगा, ए सी एंड बी बन के, ठीक है, मज़ा आ गया। अच्छा एक काम कर लेते हैं, अभी के लिए मैं आपको पिछले पेज पे एक एडिट करवा रहा हूँ, बिकॉज अभी आपको ये चीज़ें पता नहीं है, अभी लेक्चर में आके पता चलेंगे। Decide which is more stable out of the enols, मतलब मैं सिर्फ इनॉल्स की stability कंपेयर करवाना चाह रहा हूँ अभी के लिए। इसके पीछे का रीज़न क्या है आपको पता चलेगा थोड़े टाइम में। अभी के लिए बस बी एंड सी में से यहाँ पे C more stable than B, and इस वाले में आपके पास हो जाएगा मोर स्टेबल। आगे समझ? अभी के लिए बस हम इनॉल्स करेंगे, क्यों पता चलेगा आपको टाइम के साथ। अच्छा क्या यहाँ पे Tautomerism पॉसिबल होगा? यस होगा, बस लेकिन एक ही हाइड्रोजन से हो पाएगा, ठीक है, एक ही अल्फा हाइड्रोजन है, ध्यान से देखिए यहाँ पे जो मॉलिक्यूल बन जाएगा वो हमारे पास ये बन के आ जाए। समझ आया नहीं आया? तो एक ही बन रहा है तो यहाँ पे तो stability करने का कोई मतलब ही नहीं है। लिख लीजिए भाई पॉज करके इसको। आगे समझ, आई होप क्लियर हो रहा हो। वैसे तो सिंपल ही है, इसमें कुछ खतरनाक चीज़ें नहीं है। नंबर डी फॉर एग्जांपल आपको दिया गया है, ये हमसे बोला गया है Keto Enol टॉटोमर हमें बना के दिखाइए, ठीक है। Next number E, H three C double bond O H पर F फॉर एग्जाम्पल मतलब ये सब चीज़ें अब क्लियर रहनी चाहिए, है ना। यहाँ पे Tautomerism पॉसिबल नहीं हो पाएगा नंबर वन वाले में, बिकॉज आपके पास अल्फा हाइड्रोजन ही नहीं है। सेकंड वाले में होगा पॉसिबल, ठीक है। ऐसे मत देखो कि भाई कीटो बोला है तो कीटोन होना चाहिए, नहीं, मतलब कार्बोनाइल है बस और कुछ भी नहीं। तो यहाँ पे बन के आ जाएगा, ये सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है, है। यहाँ पे हमारे पास दो बन सकते हैं। तो मैं लेफ्ट हैंड साइड वाला लेता हूँ तो वहाँ पे अपन के पास ये वाला डबल बॉन्ड बन जाएगा, लेकिन अगर मैं राइट हैंड साइड वाले से लेता हूँ तो वहाँ पे अपन के पास ये बन जाएगा। दोनों इनॉल में से ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा, जहाँ पे ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन्स हो जाएंगे तो ये ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो लिख लीजिए इसको पॉज करके, सिंपल ही है, ठीक है। नेक्स्ट आइए नंबर जी के ऊपर। नंबर जी सेम क्वेश्चन है, अभी के लिए हम सीख रहे हैं कैसे बनाना है, बाकी सब जो फैक्टर्स हैं के ऊपर हम आएंगे, ये सब अभी आसान होगा क्लास के एंड तक ऐसे ऐसे पहले होल्ड। ओके, नंबर जी ट्राई करिए, उसके बाद number H, double bond O, methyl methyl and ethyl, number I, चलो ठीक है पहले करो number G and benzene. Okay, अगर मैं नंबर जी की बात करूँ तो आपको समझ आ रहा है यहाँ से भी Tautomerism है। अगर पहली बात मैं यहाँ से करवा देता हूँ लेफ्ट हैंड साइड से, अपन के पास ये बन जाएगा। अगर मैं ए वाले से करवा दूँ, सिमिलरली अगर मैं बी वाले की तरफ से करवाऊँ, ठीक है, बी वाली साइड से, तो वहाँ पे अपन के पास ये बन जाएगा। यहाँ पे ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन्स हैं, यहाँ पे कम अल्फा हाइड्रोजन्स हैं, इसलिए B will be A as an enol. अच्छा, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ नंबर एच में एक हाइड्रोजन ये है, एक हाइड्रोजन ये। चलो सबसे पहले लेफ्ट वाले की बात करते तो यहाँ पे बन के आ जाएगा ये। अगर मैं राइट वाले की बात करता हूँ तो वहाँ पे अपन के पास बन के आ जाएगा। अब देखते हैं अल्फा हाइड्रोजन किस में ज़्यादा है। अगर मैं ए वाले की बात करता हूँ तो यहाँ पे three one one that is equal to six five alpha है हमारे पास। एंड अगर मैं बी वाले के बारे में बात करता हूँ यहाँ पे टू वन फाइव अल्फा। तो आ रहा है मज़ा या नहीं आ रहा है? तो दोनों में तो सेम अल्फा है, तो क्या मेरे भाई दोनों के दोनों इक्वली स्टेबल हैं? सोचिए, दोनों में सेम अल्फा है तो क्या दोनों इक्वली स्टेबल हैं? ऑब्वियस सी बात है, दोनों इक्वली स्टेबल तो नहीं होंगे, ठीक है। तो फिर कैसे सोचेंगे इस केस के अंदर? तो फिर वहाँ पे आपको सोचना पड़ेगा नेगेटिव चार्ज के लॉजिक से। आया मज़ा ही नहीं आया, देखो ऐसे फंसाते हैं बच्चों को। ए एंड बी दोनों जगह नेगेटिव बन रहा होगा, मतलब जब हम Tautomerism कर रहे होंगे एक बार ए की साइड पे नेगेटिव ऐसा बना होगा एंड एक बार बी की साइड पे नेगेटिव बना होगा, because अभी हम बेस कैटलाइज्ड ही ले रहे हैं। दोनों में से ज़्यादा स्टेबल माइनस कौन सा होना चाहिए? देखो इसके ऊपर ज़्यादा इंडक्टिव इफेक्ट लग रहा है, इसके ऊपर भी इंडक्टिव इफेक्ट लग रहा है, क्या बना दिया है एरो, हाँ। तो कम इंडक्टिव इफेक्ट किसके ऊपर लग रहा होगा? हमें ध्यान से देखो तो बगल में मिथाइल है, बगल में इथाइल है, इथाइल वाले के ऊपर ज़्यादा इंडक्टिव इफेक्ट लग रहा होगा, इसलिए आपके पास मिथाइल वाला ज़्यादा स्टेबल बन के आ जाएगा, ठीक है। सिंपल सा जीओ सी। ओके नेक्स्ट इसको ट्राई करते हैं। यहाँ पे बस एक ही जगह हमारे पास एसिडिक हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन है, तो इसमें हो जाएगा Tautomerism, करवा दीजिए। यहाँ पे भाई साहब हमारे पास ये बन के आ जाएगा एक सिंपल इनॉल। अभी हम ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, ऑप्टिकल आइसोमर्स वो सब कंसीडर नहीं कर रहे हैं, हम नॉर्मल जो है वही देख रहे हैं। पॉज करके लिख लीजिए इसको। नेक्स्ट नंबर जे के ऊपर चलते हैं, ट्राई करिए। फॉर एग्जाम्पल हमें दिया गया ये मॉलिक्यूल, इसका इनॉल बनाइए। एसिडिक हाइड्रोजन कौन सी है? आप ये भी ले सकते हो, बिल्कुल ले सकते हो, ये भी ले सकते हो, लेकिन दोनों में से बेटर इनॉल कहाँ बनेगा ये तो आप देखना चाहिए कि बी में ही बनेगा, ठीक है। अब बी वाला जब मैं इनॉल बनाता हूँ तो बिल्कुल ध्यान से देखिए, ये इनॉल बनेगा, नीचे से बनाऊँ ऊपर से बनाऊँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आइडेंटिकल है। एंड यहाँ पे तो हमारे पास क्या पॉसिबल हो रहा है, intra molecular hydrogen bonding possible हो रही है। क्या पॉसिबल हो रहा है? Intra molecular hydrogen bonding possible हो रही है। अच्छा, अगर आप सेम चीज़ यहाँ पे भी करो तो अब भी intra molecular hydrogen bonding possible हो जाएगी, लेकिन यहाँ पे क्या है, कॉन्टिन्यूस resonance है ना, याद करिए यहाँ पे कॉन्टिन्यूस resonance, एक सिमिलर नीचे की तरफ पूरा का पूरा resonance जा रहा है, इसलिए वो वाला इनॉल ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो इस वाले केस में जब हाइड्रोजन बॉन्डिंग हमारे पास पॉसिबल हो रहा है, तब जो इनॉल है that is more stable than keto. जब हमारे पास इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग या इंट्रामोलिकुलर चिलेशन मिल रहा है, तब हमारे पास इनॉल वाला ज़्यादा स्टेबल बन के आ जाएगा। देख लीजिए पॉज करके जैसे, और देखिए समझना, फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास है और हमसे बोला गया है इसका इनॉल बना के दिखाइए, तो बना सकते हैं ना आप, एक ही हाइड्रोजन मतलब दो हाइड्रोजन से पॉसिबल हो जाएगा, तो एक ही ये बन के आ जाएगा। <laughs> आपको आंख बंद करके दिखना चाहिए कि क्या इस मॉलिक्यूल में कीटो फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होगा या इनॉल फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होगा। ऑब्वियस सी बात है, इनॉल फॉर्म की stability कीटो फॉर्म की stability से ज़्यादा हो रही है। और ऐसा क्यों हो रहा है? इट्स लिटरली, लिटरली आपको दिखाई दे रहा है ये मेरे भाई क्या है, aromatic है, और aromatic तो हमेशा ही ज़्यादा स्टेबल बनेंगे, इसलिए वो हमारे पास ज़्यादा स्टेबल बन के आ जाता है। आ गया समझ? देख लीजिए पॉज करके, नंबर एल देखिए और सोचिए कि क्या यहाँ पे कीटो फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए या इनॉल फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए। ठीक है, अगर आप ध्यान से देखो, इन तीनों हाइड्रोजन का मैं इन तीनों के साथ करवा सकता हूँ Tautomerism, करवा दीजिए, और जैसे हमने किया क्या बन जाएगा भाई साहब, देखिए भयंकर स्टेबल, भयंकर स्टेबल। सिंस ये aromatic है इसलिए इस केस में भी enol is more stable than, देख लीजिए पॉज करके, केस में भी इज मोर स्टेबल देन। ठीक है, आइए थोड़ा सा आपको फंसाने की कोशिश करते हैं अब और बताइए क्या सही होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है ये मॉलिक्यूल और हमसे बोला गया है कि इस केस में क्या इनॉल स्टेबल होगा या कीटो। ठीक है, बनाते हैं, चलो अगर मैं बना के देखूं क्या बन जाएगा, तो ये बन जाएगा। क्या इंट्रामोलिकुलर चिलेशन पॉसिबल हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। Obviously enol is more stable than keto. अब बोलेगा फिर फंसाया कैसे? अरे कहाँ फंसाया, रुको तो सही। अगर मैं दोनों हाइड्रोजन के साथ कर देता हूँ, मतलब एक बार इसके साथ लिख ले, बना ही दिया, पर ऐसा आ रहा है समझ? तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो यहाँ पे भी हो रही है, इधर भी हो रही है, इधर भी हो रही है। तो कौन सा वाला इनॉल ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए, क्या ये वाला इनॉल या ये वाला, ये वाला इनॉल? देखो भाई ध्यान से, यहाँ पे मेरे भाई एक सी डबल बॉन्ड सी है एंड एक सी डबल बॉन्ड ओ है, इधर दोनों के दोनों सी डबल बॉन्ड सी। तो अभी आपको दो मिनट पहले ही बताया था कि सी, बताया कि आपके इनऑर्गेनिक वाले भी बताते हैं ओवरलैप के टाइम पे कि जो सी डबल बॉन्ड ओ होता है that has a better overlap than C double bond C, ठीक है। इसलिए ये वाला कम स्टेबल हो जाएगा, इसलिए ये बन जाएगा मोस्ट स्टेबल। तो पहली बात तो enol is more than keto तो आपको समझ आ ही रहा होगा इस सिनेरियो में क्यों हो रहा है। दूसरी बात कौन सा इनॉल ज़्यादा स्टेबल हो रहा है वो भी मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है, देख लीजिए इसको। तो फिर ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे आप नोट्स में ऐड कर सकते हैं आप पॉइंट, तो ऐड कर लीजिए उस पॉइंट को। Keto form is more stable, keto form is more stable than the enol form, keto form is more stable than the enol form, than the enol form if, if, if number one क्या देखा हमने, aromaticity होनी चाहिए, sorry enol is more stable than keto लिखवाना चाह रहा हूँ, ठीक है, बिकॉज बाकी तो मैं लिखवा ही चुका हूँ आपको ये। ओके, नंबर वन aromaticity होनी चाहिए इनॉल में। सेकेंड पॉइंट और क्या हो सकता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। एंड थर्ड क्या हो जाएगा, इनॉल में आपको दिखता भी है resonance होता है, अगर और एक्सटेंड हो जाए, सिर्फ एक नहीं और भी एक्सटेंशन हो जाए वहाँ पे भी, तो एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन, तो बहुत ज़्यादा हमें resonance मिल जाए। तो अगर aromaticity हो रही हो या हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही हो या एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन हो रही हो, तब हमारे पास जो इनॉल फॉर्म है वो कीटो फॉर्म से ज़्यादा स्टेबल बन के आ जाता है, ठीक है। आई होप सभी को क्लियर हो ये। नेक्स्ट नंबर एन पॉइंट के ऊपर चलते हैं, आइए नंबर एन क्वेश्चन के ऊपर। फॉर एग्जांपल आपको ये दिया गया है, हमसे बोला गया सेम क्वेश्चन है, कीटो फॉर्म ज़्यादा स्टेबल है या इनॉल फॉर्म ज़्यादा स्टेबल है, एंड मोस्ट स्टेबल स्ट्रक्चर को भी बना दीजिए।
नंबर एन, नंबर एन भी थोड़ा बहुत इंटरेस्ट, नंबर एन तो सिंपल है, यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है enol form is more stable than keto, ये तो दिखना ही चाहिए। लेकिन कौन सा इनॉल, मतलब कौन सा हाइड्रोजन निकाल के हमें ज़्यादा stability मिल रही है, ए या बी? बी वाले को निकाल के ज़्यादा मिलेगी बिकॉज एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन हो रहा है ना, सिंगल डायरेक्शनल resonance. इसका जो बन के आ जाएगा टॉटोमर वो बी वाले से बन के आना चाहिए, यहाँ पे बन के आ जाएगा ये। देखो कितना अच्छा वो भी हो रहा है, चिलेशन या हाइड्रोजन बॉन्डिंग, एंड साथ में काउंट हमारे पास एक कॉन्टिन्यूस resonance है, देखो एक डायरेक्शन, जब ये लोन पेयर देगा तो इधर से इधर, इधर से इधर, इधर से, ठीक है, तो कॉन्टिन्यूस है इसलिए वो बनेगा। अच्छा, अब नंबर ओ की बात करते हैं। नंबर ओ में दो तरीके हैं जहाँ से हमारे पास हो सकता है, एक ये है, एक ये है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? तो कौन सा तरीका बेटर है? ये तरीका तो पहले ही बेटर है, लेकिन इसमें भी दो सिनेरियोज हैं, तो गलती करते हैं। देखो एक ये सिनेरियो है यहाँ से होने का, मतलब इस कार्बोनाइल के साथ, एक इस कार्बोनाइल के साथ। अगर मैं लेफ्ट वाले कार्बोनाइल के साथ करवाता हूँ Tautomerism, तो क्या हो जाएगा मेरे भाई, हमारे पास ये बन जाएगा। अगर मैं राइट हैंड साइड वाले कार्बोनाइल के साथ करवाता हूँ तो मॉलिक्यूल हमारे पास बन जाएगा वो ये बन जाएगा। आया समझ या नहीं आया? तो यहाँ पे क्या हो रहा है, चिलेशन हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन। तो बोलेगा भाई दोनों में ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, तो फिर stability कैसे देखेंगे? अरे भाई याद करिए hyperconjugation. तो यहाँ पे इसके पास two plus two four alpha, यहाँ पे इसके पास टू अल्फा, तो ऊपर वाला ज़्यादा हो जाए। Once again keto is more stable than enol. ठीक है, देख लीजिए पॉज करके। नेक्स्ट नंबर पी के ऊपर आइए, पी तो समझ के फॉर एग्जांपल हमें दिया गया है, ये लोगों ने गलत किया है, अच्छे लोगों ने बाद में इसको ढंग से ट्राई करना। तो C H three C double bond O double bond O, आप बोलोगे भाई ये तो सिंपल है, ये क्या है? तो ये क्वेश्चन नहीं है कि कीटो ज़्यादा स्टेबल है इनॉल, बिकॉज ये आपको दिखना ही चाहिए कि इनॉल ज़्यादा स्टेबल हो रहा है without any doubt, without any doubt. लेकिन मेरा क्वेश्चन क्या है? मेरा क्वेश्चन ये है कि Tautomerism जब हो रहा होगा ये मॉलिक्यूल किस शेप में होगा? मतलब ध्यान से देखना, अगर मैं आपको ये मॉलिक्यूल देता हूँ एग्जाम में बना के, तो यहाँ पे हमारे पास Tautomerism पॉसिबल हो जाएगा, मतलब इनॉल फॉर्म ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा कीटो फॉर्म से। लेकिन अगर मैं इसी मॉलिक्यूल को आपको एग्जामिनेशन हॉल में ऐसे बना के दे दूं, ध्यान से देखिए बहुत बारीक सी चीज़, तो यहाँ पे इनॉल फॉर्म ज़्यादा स्टेबल नहीं हो पाएगा। क्या आपको फंडा समझ आ रहा है क्यों नहीं हो पाएगा? बिकॉज यहाँ पे भाई साहब जो डाइपोल मोमेंट है जीरो है, तो ना ये खींच रहे हो तो ना ये खींच रहे हो, शून्य हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे डाइपोल मोमेंट है, इसलिए हमारे पास ये बन सकता है। समझ आ रहा है ना तो कैसे बनता है? डेल्टा माइनस वही तो बनता है ना हाइड्रोजन बॉन्डिंग के टाइम। तो अगर मैं आपको ये बना के दूंगा सेम मॉलिक्यूल का, तो यहाँ पे नहीं होगा इनॉल ज़्यादा स्टेबल, लेकिन अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड वाला बना के दूँ तो वहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल हो पाएगा। बिकॉज हाइड्रोजन बॉन्डिंग का फंडा ही ये है ना कि डेल्टा चार्जेस बनते हैं। जब डाइपोल मोमेंट ही जीरो हो गए तो डेल्टा चार्जेस नहीं बन पाएंगे वहाँ पे, इसलिए लेफ्ट हैंड साइड वाले में हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल हो पाएगा, हो पाएगा। ठीक है, देख लीजिए पॉज करके। नेक्स्ट नंबर क्यू के ऊपर चलते हैं। क्यू फॉर एग्जांपल ये दिया गया है, ध्यान से ट्राई करना है इसको। मैंने पूछा है कि अच्छा ये तो समझ आया, enol is more stable than keto नहीं हो पाएगा, keto is more stable than, question वो नहीं है। क्वेश्चन ये है कि कौन से हाइड्रोजन से बेटर Tautomerism हो पाएगा, एच ए वाले से या H B and H C वाले, जो दोनों आइडेंटिकल उस तरफ से। मेरे भाई एच ए Tautomerism में ही इन्वॉल्व नहीं है, समझ आ रहा है क्यों नहीं इन्वॉल्व है वो भी समझ लीजिए। बिकॉज अगर मैं इसको बेस से रिएक्ट करता हूँ तो यहाँ पे माइनस बनेगा, क्या वो एग्जिस्ट करेगा? बिल्कुल करेगा, लेकिन जब वो resonance ही नहीं कर पाएगा, जैसे bredt's rule के टाइम पे आपको पढ़ाया है ये, तो अगर वो resonance ही नहीं कर पाएगा फिर इस ओ माइनस के ऊपर ओ एच मतलब एच कहाँ से आएगा? ठीक है, तो आपका इनॉल ही नहीं बन पाया मेरे भाई। जब आपका इनॉल ही नहीं बन पाया, इनॉल एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, तो सिर्फ कीटो फॉर्म एग्जिस्ट करेगा एच ए की तरफ से। अगर मैं एच बी की तरफ से बात भी कर लूँ, वहाँ पे existence of enol is possible, लेकिन वो मेजर नहीं बनेगा because C double bond C versus C double bond. Clear है ना? लिख लीजिए पॉज करके इसको। नेक्स्ट आगे चल, नंबर आर के ऊपर फॉर एग्जाम्पल आपको ये दिया गया है, कौन सा फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए, या कीटो फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए या इनॉल फॉर्म ज़्यादा स्टेबल, ये पूछा गया नंबर। तो क्या आपको समझ आ रहा है? नंबर आर में तो भाई साहब हमारे पास जो कीटो फॉर्म है वो इनॉल फॉर्म से ज़्यादा स्टेबल है। कैसे ज़्यादा स्टेबल है? बिकॉज कहीं पे भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग या aromaticity या कॉन्जुगेशन, एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन नहीं आ रहा है। अब अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड वाले से बनाऊं ये बन जाएगा, अगर मैं राइट हैंड साइड वाले से बनाऊं, बनाइए, तो हमारे पास मॉलिक्यूल बनेगा वो ये बनेगा। दोनों में से अगर आप ध्यान से देखो तो ये भयंकर अनस्टेबल है सर, ये वाला मॉलिक्यूल भयंकर अनस्टेबल है। क्यों? बिकॉज थ्री मेंबर रिंग के ऊपर आप डबल बॉन्ड डाल रहे हो ना, थ्री मेंबर रिंग में पहले से ही बेंडिंग होती है, ऊपर से आप उसके ऊपर डबल बॉन्ड और डाल दोगे, भयंकर बेंडिंग मतलब भयंकर अनस्टेबिलिटी, जिसे पुराने लेक्चर्स में बताया है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ ये वाला फॉर्म एग्जिस्ट करेगा and keto will be more than. Number S तो सिंपल है ना, नंबर एस में अगर आप ध्यान से देखो इधर से पॉसिबल हो जाएगा एंड बिल्कुल इनॉल फॉर्म मेजर बन के आ जाएगा, बिकॉज यहाँ पे इंट्रामोलिकुलर चिलेशन पॉसिबल हो जाएगा, ठीक है। जो नीचे वाला ऑक्सीजन है एंड ऊपर वाला हाइड्रोजन है वहाँ पे हो जाएगा। या और अच्छा लॉजिक aromaticity, तो वो कैसे स्किप कर रहा हूँ मैं, aromaticity है तो obviously enol form is more stable than, लिख लीजिए इसको पॉज करके, इनॉल फॉर्म इज मोर, ठीक है। नेक्स्ट नंबर टी पे आइए। नंबर टी में अब क्वेश्चन चेंज हो रहा है। क्वेश्चन हमारे पास ये है, compare the percentage enol forms. मतलब ये पूछना चाह रहा हूँ कि इन सभी का जब आप इनॉल बनाओगे कौन सा इनॉल ज़्यादा स्टेबल होगा, ये पूछना चाह रहा हूँ, ठीक है। बिल्कुल ढंग से ट्राई करना समझ के। नंबर ए ये है, ठीक है, and number okay A B C and D चार आपके पास। हमसे बोला गया है इनॉल फॉर्म की परसेंटेज कम। पॉज कर लीजिए अभी और सोचिए, फिर मैच करिए मेरे साथ आपने सही। ओके, तो जब मैं चारों में इनॉल फॉर्म बनाना चाहूँगा तो माइनस तो इधर बनेगा, ये तो किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। तो बीच वाली पोजीशन को हम एक्टिव मिथाइलिन बोलते हैं, एक्टिव मिथाइलिन भी हम लोग इसको बोलते हैं, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो हमें क्या समझ आएगा कि यहाँ पे फिनाइल एवं फिनाइल है, भयंकर aromaticity प्लस resonance. यहाँ पे एक फिनाइल है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, नॉर्मल बैठा है, लेकिन यहाँ पे तो क्या है, काउंटर resonance, क्रॉस कॉन्जुगेशन, याद है ना, plus one minus zero point five करके आपको बताया ढंग से। यहाँ पे मेरे भाई आपके पास है काउंटर resonance या क्रॉस कॉन्जुगेशन। इसका मतलब ए वाला हो जाएगा लीस्ट, बस resonance सभी में बराबर है, लेकिन यहाँ पे एक्स्ट्रा काउंटर resonance की वजह से उसको माइनस जीरो पॉइंट फाइव मिल जाएगा। बेस्ट बन जाएगा सी, फिर डी, फिर बी, फिर A, C D B A, D B and A. तो समझ आ रहा है ना क्या चल रहा है? देख लीजिए पॉज करके, आगे चलते हैं, टॉपिक चेंज करते हैं। अब ये हमने समझ लिया बहुत कुछ। अभी अभी हम चलते हैं Space Tautomerism की। Space टॉटोमे Space Tautomerism, Space Tautomerism, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से देखिए। सबसे पहले अगर मैं आपको इसकी समरी दिखाना चाहूँ, समरी थोड़ा बहुत देख के फील आएगा ये चलने के वाला है। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये मॉलिक्यूल लिया, अब यहाँ पे हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि एस पी टू वाले अल्फा हाइड्रोजन है तो आपका कंसेप्ट पहले ही गलत है, ठीक है। तो तोड़ना मुश्किल होता है, जैसे आपको मैंने बताया था, कहाँ बताया था, hyperconjugation के टाइम पे। तो समरी ये है। अब ये हुआ कैसे होगा, बेसिकली इस मॉलिक्यूल में भी Keto Enol Tautomerism पॉसिबल हो रहा है। अब मैकेनिज्म देख लेते हैं ताकि चीज़ें आपको क्लियर हो जाए। मैकेनिज्म ध्यान से देख लीजिए, लिखो मत पहले। तो अगर मैं इस मॉलिक्यूल को लेता हूँ, भी नहीं है, वही एसिड बेस रिएक्शंस, ये हमारे पास हाइड्रोजन्स उपलब्ध है जो कर सकते हैं कुछ ना कुछ। अगर मैं इसको रिएक्ट करवाता हूँ ओ एच माइनस के साथ, तो अभी हम सिर्फ बेस कैटलाइज ही देख रहे हैं, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, कॉन्जुगेट बेस। अब ये किस में है, ये है resonance में। तो जब मैंने इसके अंदर resonance करवाया समझ आया या नहीं आया क्या चल रहा है? ठीक है, एंड जो ओ एच माइनस ने यहाँ से एच लिया था बेसिकली ऐसा, ये वापस आ गया। आप बोलोगे डायरेक्टली क्यों नहीं कर पा रहे हो? बिकॉज मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ, जो अगर मैं डायरेक्टली कर दूंगा तो फिर आपको समझ नहीं आएगा हुआ क्या। ये हाइड्रोजन इधर पहुंच गया, एक पहले से था, एक और बार सेम चीज़ करवाई, ओ एच माइनस साथ रिएक्ट करवाया, ये हटा, माइनस बना, resonance हुआ। ठीक है, तो जो प्रोडक्ट बन के आ जाएगा वो बन के आ जाएगा। आया समझ या नहीं आया? इसलिए हम इसको बोलते हैं Space Tautomerism, इसलिए हम इसको बोलते हैं Space Tautomerism. ठीक है, अगर आप ध्यान से देखो तो हमें दिखेगा कि जो एच अल्फा है वो उपलब्ध नहीं था, जो एच बीटा है वो भी उपलब्ध नहीं था, लेकिन एच गामा उपलब्ध था बिकॉज वो एस पी थ्री है, resonance में था, इस केस में माइनस चार्ज। तो अगर आप ध्यान से देखो तो कुछ चीज़ें आपको समझ आनी चाहिए। वो क्या समझ आ रही है? अगर मैं इस स्टेप से लेके इस स्टेप की बात करूं, स्टेप से लेके, तो क्या आपको दिखाई दे रहा है ये हमारे पास वन थ्री Tautomerism हो रहा है। कैसे? देखो कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ है, देखो वन टू थ्री, तो मेरे भाई जो हाइड्रोजन है वो first पोजीशन से थर्ड पोजीशन पे गया, तो ट्राइड सिस्टम बन रहा है, तो अभी भी सिलेबस में है, आया समझ? एंड अगर मैं ध्यान से देखूं, ध्यान से देखें यहाँ पे, जब आप इस स्टेप को पूरा करोगे, ये तो हम डे वन से पढ़ रहे हैं, मतलब अभी से पढ़ रहे हैं, ये तो लिटरली वन थ्री है ना, जैसे <laughs> देख सकते हो ग्रीन कलर में वन टू थ्री, पोजीशन वन पे हाइड्रोजन है, फिर वन टू पोजीशन थ्री पे हाइड्रोजन। आया मज़ा या नहीं आया? ठीक है, तो नंबर वन पॉइंट ऐड कर लीजिए, नंबर वन पॉइंट ऐड कर लीजिए। It is a combination of, it is a combination of two one three tautomerisms. It is a combination of two, देखो कितना इंटरेस्टिंग है, देखो, ठीक है, वन थ्री फिर वन सेकेंड वन थ्री, तो it is a combination of two one three tautomerism. ठीक है, अगर आपको ऐसे बात नहीं करनी है वन थ्री मिला के, तो अगर मैं बिल्कुल ध्यान से देखूं तो हमें क्या समझ आएगा एक्चुअल में क्या हुआ, वन टू थ्री फोर फाइव, आया समझ या नहीं आया? तो जो एच गामा था वो first पोजीशन से माइग्रेट होके, देखो ध्यान से, फिफ्थ पोजीशन पे गया, इसलिए इसको स्पेस बोलते हैं। स्पेस मतलब हवा में उड़ के चला गया वो, ठीक है। तो वो वन थ्री की जगह कुछ और कर रहा है, जैसे one five, one seven, one nine, one eleven, one thirteen वैसा, इसलिए इसको बोलते हैं स्पेस। स्पेस मतलब कुछ भी नहीं है आपके पास, हवा में उड़ गया, ठीक है। लेकिन at the end of the day जब आप स्पेस को भी खरोद के देखोगे, डिटेल में जाओगे, तो आपको समझ आएगा it is actually nothing but combination of one three tautomerisms only, ठीक है। सेकेंड पॉइंट ऐड कर लीजिए, H gamma migrated, H gamma migrated to give, to give one five one five tautomerism. H gamma migrated to give one five tautomerism, ठीक है। देख लीजिए पेज को पॉज करके, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, नंबर एस हो गया, नंबर टी, नंबर यू लिखिए, करिए ट्राई इसको। फॉर एग्जाम्पल हमें ये मॉलिक्यूल दिया गया है, C double bond C H double bond C H C H double bond C H C H D. हमसे पूछा गया है क्या यहाँ पे टॉटोमेरिज्म पॉसिबल है। फॉर एग्जाम्पल आपने Space Tautomerism नहीं पढ़ा होता तो फिर आपको लगता है कि भाई कैसे पॉसिबल हो जाए, because S P two hydrogen को तो मैं तोड़ ही नहीं सकता हूँ। लेकिन अगर आपने Space Tautomerism पढ़ा है तो आपको दिख रहा होगा कि भाई दूर से ये आ सकता है बिकॉज resonance में है। हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम तीनों में से किसको तोड़ना आसान है? हाइड्रोजन को, बिकॉज सी एच बॉन्ड लंबा होता है। मैंने आपको बोर्स मॉडल के द्वारा भी दिखाया था फील देने के लिए इसका। तो यहाँ पे जो हमारे पास बनेगा, ठीक है, मैंने हाइड्रोजन को रिमूव किया और जैसे आप हाइड्रोजन को रिमूव करोगे तो जो हमारे पास बन जाएगा मॉलिक्यूल वो बन के आ जाएगा। अब ये माइनस किसमें है? resonance में है। अब आपको दिख रहा है ना, देखो वन थ्री, ठीक है, फिर आगे कंटिन्यू किया, ये अगला वन थ्री, फिर आगे कंटिन्यू किया, ये अगला वन थ्री। तो बेसिकली यहाँ पे थ्री वन थ्री माइग्रेशन हो रही हैं। मैं दिखाने रहा हूँ वो बिकॉज पिछले पेज पे समझा दिया आपको ढंग से। तो जब मैं इसको फाइनल स्ट्रक्चर बनाऊंगा, ऐसे माइग्रेशन कर करके वो पहुंचेगा, तो इसका इनॉल फॉर्म बनेगा, वो बन जाएगा पहले O माइनस, ओ एच माइनस ने लिया था, H प्लस, तो वाटर आएगा, वाटर आने के बाद ये बन जाएगा। है इंटरेस्टिंग या नहीं है?
बस इसी को बोल देंगे Space Tautomerism. अगर हम और प्रोफेशनल लैंग्वेज में बात करें तो इंस्टेड of सेइंग 3 1 3 हम क्या बोल सकते हैं, ये 1 7 Tautomerism है, ये 1 7 Tautomerism है। कैसे देखिए, 1 2 3 4 5 6 7, पहले वो 1 पे था, बाद में आपके पास 7 के ऊपर है, इसलिए ये बन के आ जाएगा 1 7 Tautomerism. क्या बन जाएगा, 1 7 Tautomerism. देख लीजिए पॉज करके। नेक्स्ट नंबर वी के ऊपर आते हैं। तो for example number we try करना ढंग से, आपको दिया गया ये मॉलिक्यूल, इसको हम रिएक्ट करवा रहे हैं OH माइनस एंड वाटर, तो क्या प्रोडक्ट बन के आ रहा है, W। ओके, अगर मैं नंबर वी वाले के बारे में बात करूं, नंबर वी वाले के बारे में बात करूं तो यहाँ पे क्या हो रहा है, पहली बात तो आपको 1 3 Tautomerism नहीं दिख रहा है, जो हम अभी तक हम नॉर्मली पढ़ते हैं, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है, लेकिन हमें समझ आ रहा है कि भाई ये हाइड्रोजन्स में है Space Tautomerism की टेंडेंसी। तो फिर आप क्या करोगे, हाइड्रोजन को हटाओगे बेस के द्वारा, माइनस बना, इधर से इधर, इधर से इधर, इधर से इधर, इधर से इधर। तो किस प्रकार का हो रहा है ये, 1 2 3 5 6 7 8 9, तो ये हो जाएगा 1 9 Space Tautomerism, या 4 बार 1 3 करोगे तब आपके पास ये सेम मॉलिक्यूल आ जाएगा। जो फाइनल मॉलिक्यूल हमारे पास बनना चाहिए O माइनस वाटर आएगा, फिर क्लियर है ना। नंबर डब्ल्यू में Tautomerism पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा बिकॉज Space Tautomerism तक के लिए भी जगह नहीं है। ठीक है, समझ आ गया। पॉज करके डब्ल्यू एक्स पे आई एफ है पर एक्स। फॉर एग्जाम्पल आपको ये मॉलिक्यूल दिया गया है, इसको मैं रिएक्ट करवा रहा हूँ बेस कैटलाइज्ड Tautomerism. सोचिए ठीक है, ओके। देखिए तो अब आपको समझ आ रहा होगा भाई यहाँ पे तो हाइड्रोजन ही नहीं है, क्वेश्चन में पॉसिबल नहीं होना चाहिए। अगर ये सोचा तो गलत है, because मेरे भाई के पास तो है ना, इसलिए यहाँ पे भी Space Tautomerism हो जाएगा। किस प्रकार का Space Tautomerism होगा? वन फाइव नॉर्मल होता है, इधर से इधर गया, इधर से इधर गया, इधर से इधर गया, बना सकते हैं ना अब। तो resonance करवा के ओ माइनस, चलो अब देखो ये बन जाएगा, फिर वाटर आ जाएगा, जो वाटर आया एंड ये इसका आ गया। समझ क्या हो रहा है? जल्दबाजी में स्किप मत कर दिया करो, ठीक है, गलती मत, क्या हो रहा है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक जो आखिरी पार्ट रहेगा हमारे पास वो है Kinetic Isotope Exchange. ठीक है, Kinetic Isotope Exchange बोलने का मतलब क्या है वो समझते हैं। सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि समरी क्या है इस चीज़ की, ताकि आपको थोड़ा बहुत यहीं से फील आ जाएगा, फिर मैकेनिज्म तो अभी हम बताएंगे। बेसिकली हमने क्या लिया, कोई भी एल्डिहाइड या कीटोन या कोई भी ग्रुप लिया, तो Tautomerism पॉसिबल है, उसको हम ले रहे हैं ओ डी माइनस, डी मतलब ड्यूटेरियम एंड डी टू ओ हम ले रहे हैं बहुत लंबे समय के लिए, जिसको हम बोलते हैं प्रोलॉन्ग्ड ट्रीटमेंट। ठीक है, and O D minus and D two O excess में है। प्रोलॉन्ग ट्रीटमेंट को ऐसा भी लिखा जा सकता है कि for a very long time. तो होता क्या है, जो हमारे पास प्रोडक्ट बनता है वो ये देखा गया। अब ये कैसे देखा गया होगा, इसका यूज़ क्या है, वो अब हम समझेंगे। ठीक है, तो मैकेनिज्म के ऊपर आते हैं, तभी आपको फील आएगा कि होने क्या वाला है। बहुत ही simple mechanism. O D minus है, ओ डी माइनस क्या करेगा, मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन को एक्सट्रैक्ट करेगा। जब हमारे पास यहाँ पे मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन एक्सट्रैक्ट हो जाएगी ओ डी माइनस के द्वारा, तो यहाँ पे आपके पास बन जाएगा कार्बन आयन। कार्बन आयन में क्या पॉसिबल हो जाती है, resonance पॉसिबल हो जाती है। ठीक है, वो आपको पता ही है क्यों बनता है carbon ion, because minus M effect लग रहा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। उसके बाद डी टू ओ के साथ हमने रिएक्ट करवा दिया, तो बन के आ जाएगा C D C H two D double bond O. ये आपको समझ आ रहा होगा। ये कब हुआ, जब हमने एक ही मोल के साथ रिएक्ट किया।
अगर हम और ले लें तो ठीक है, और लीजिए, अगर हम इसको वापस रिएक्ट करवा रहे हैं ओ डी माइनस के साथ सेम, अब सी एच है एंड सी डी है, कौन सा बॉन्ड तोड़ना आसान है? सी एच बॉन्ड तोड़ना आसान है, तो वहाँ पे आपके पास सी एच बॉन्ड टूट जाएगा, तो यहाँ पे बन जाएगा C H minus D C double bond O H. क्यों बन रहा है? -m है, वो सबको क्लियर है। डी टू ओ के साथ रिएक्ट किया तो अब हमारे पास बन जाएगा C H D two C double bond O. ये भी आपको समझ आ गया, आ गया ना। अब एक और बार ये सेम चीज़ हो जाएगी, O D minus D two O, जो एक फाइनल हाइड्रोजन बच रहा है वो भी रिप्लेस हो जाएगा। तो फाइनली हमारे पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा। अब बोलेंगे भाई ये तो समझ आ गया हमें, ठीक है, तो बहुत सिंपल है कि बेसिकली आपने एसिडिक हाइड्रोजन देखा एंड उसको रिप्लेस कर दिया, इसलिए हम इसको बोलते हैं Kinetic Isotope Exchange. जो आइसोटोप है, हाइड्रोजन का आइसोटोप जो है वो ड्यूटीरियम है या ट्रिटियम है, तो उसकी जगह वो आ जाएगा, इसलिए इसको बोलते हैं आइसोटोपिक एक्सचेंज। अब इसका यूज़ क्या है, क्या आप लोग सोच सकते हो खुद से कि इसका यूज़ क्या होगा, क्यों बताया गया? देखो, जब भी मैं लैब में बात करता हूँ तो वहाँ पे आपके पास स्ट्रक्चर थोड़ी बना होता है कि जैसे स्ट्रक्चर बना के दे दिया या ऐसा बना के दे दिया, तो लैब में आपको एक सैंपल दिया जाता है, लैब में आपको एक सैंपल दिया जाता है। तो फॉर एग्जांपल ये सैंपल दिया, आप सोच रहे हो कि इसमें कितने एसिडिक हाइड्रोजन है, अगर मैं वो ढूँढने की कोशिश करूँ तो वो मैं कैसे ढूंढ सकता हूँ? इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा ये ढूंढ सकता हूँ या नहीं ढूंढ सकता हूँ? सोचो लॉजिकली, because अगर मैंने एक्सपेरिमेंट किया और फाइनली मुझे दिखाई दिया कि भाई तीन ड्यूटीरियम आ रहे हैं, इसका मतलब इनिशियल कंपाउंड में तीन एसिडिक हाइड्रोजन मौजूद हो रहे थे। आया समझ या नहीं आया? आप बोलोगे हमें कैसे पता चलेगा कि तीन ड्यूटीरियम आ रहे, स्ट्रक्चर तो अभी भी नहीं है। लॉजिकली समझो, अगर इसका मास एम वन है एंड इसका मास एम टू है, मास तो मेजर हो जाता है ना वहाँ पे वेइंग स्केल से, तो जो डेल्टा एम बनेगा दोनों के बीच वो कितना बन जाएगा, वो बन के आ जाएगा थ्री। आया समझ या नहीं आया मेरे भाई? तो सिंस मास डिफरेंस थ्री का आ रहा है, पहले आपने ये लिया, बाद में ये लिया, डिफरेंस थ्री आया साठ एंड सिक्सटी थ्री फॉर एग्जाम्पल, तो आपको समझ आ जाएगा कि भाई मास डिफरेंस थ्री है, इसका मतलब तीन एसिडिक हाइड्रोजन रिप्लेस हो रहे होंगे, इसलिए ये प्रोसेस काम आता है। ठीक है, that is the actual use of the kinetic isotope exchange mechanism. ठीक है, लिख लीजिए इसको पॉज करके। नेक्स्ट नंबर वाई क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। आया समझ या नहीं आया क्या चल रहा है? तो फॉर एग्जांपल नंबर वाई में आपको ये दिया गया है O D minus D two O very long time. तो तो हमें क्या बन रहा है, ठीक है। कॉपी कर लेते आ गया ना समझ सभी, अभी खेल खत्म। ट्विस्ट भी ऑब्वियस सी बात, अगर आप मेरे से पढ़ रहे हो ना कुछ तो फ़ायदा उठाना ही पड़ेगा उसको, ठीक है। For example okay, number Y में अगर मैं बात करूँ तो सिंपल है ना, नंबर वाई में आपको दिखना चाहिए कि भाई तीन यहाँ से आ जाएंगे, तीन यहाँ से आ जाएंगे, जो प्रोडक्ट बन जाएगा वो ये बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। नीचे वाले में कितने हाइड्रोजन्स रिप्लेस हो जाएंगे, अगर मैं आपसे ये पूछूं तो कितना मास डिफरेंस होगा, कितना हो जाएगा वो आपसे पूछूं तो आपके दिमाग में आ सकता है तीन हो, लेकिन तीन गलत आंसर है, चार भी आ रहा है तो वो भी गलत है। अब देखो क्या हो रहा है फंडा, तो जब यहाँ पे माइनस बना, बिल्कुल ध्यान से देखिए, एक हाइड्रोजन मौजूद है, आपको लग रहा है कि दो है, तो आपने रिएक्ट करवाया इसको फर्दर, यहाँ पे ड्यूटीरियम अटैच हो गया इस माइनस की जगह, तो आपको लग रहा है ठीक है अभी तक एक तो हमें मिल गया। फिर दूसरा करने जाओगे तो ये हाइड्रोजन निकलेगा, अब ड्यूटीरियम नहीं निकलेगा, हाइड्रोजन निकलेगा, बिकॉज आपको पता ही reason, that is easier to break. ये बनेगा इधर से इधर, इधर से इधर, यहाँ पे मेरे भाई ये बन जाएगा। आया समझ या नहीं आया? एंड ये जो माइनस है जब वो डी टू ओ के साथ रिएक्ट करेगा तब आपके पास ये बन जाएगा, ये बन जाएगा। अब बोलेगा ठीक है ये भी हमें समझ आ रहा है, ठीक है। अब क्या होगा, अब इसके बाद जब ये माइनस ऊपर जाएगा, जब ये माइनस ऊपर जाएगा तो आपके पास हो जाएगा, देखो कौन सा निकलेगा, ये निकलेगा ना, ये निकला, माइनस बना, ये थ्री एंड फोर हटा देते हैं, जल्दबाजी में गलत बोल दिया। अच्छी बात है ना, हमें आंसर्स याद नहीं है, इस सामने डिराइव करते हैं। Okay, double bond, double bond, double bond, deuterium, deuterium. अब जैसे ये ओ माइनस बना वो एक और बार रिएक्ट कर लेगा तो ये बन जाएगा। अब बोलेगा कि आंसर तो थ्री होना चाहिए, तो आप गलत हो, तो आप गलत हो। समझ आ रहा है क्यों? बिकॉज आप इधर से इधर भी तो जा सकते थे, तो तब ये वाला हाइड्रोजन भी रिप्लेस हो जाता। आगे समझ? तो ये वाला हाइड्रोजन भी रिप्लेस होके ये बन जाएगा।
तो यहाँ पे चार का मास डिफरेंस आ जाएगा, चार का मास डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है, चार का मास डिफरेंस आ जाएगा, देख लीजिए, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है, लंबा लंबा टाइम तो है नहीं हमारे पास करने के लिए, तो थोड़ा स्मार्टर तरीका भी इसके अंदर होना चाहिए जो हमारा टाइम बचाए। अब लिख सकते हो इसके अंदर ट्रिक, ट्रिक तो नहीं है, ये कंसेप्ट ही है जो हम शॉर्टन करके आपको दे रहे हैं। देखिए नोट्स के अंदर, देखिए नोट्स के अंदर, ठीक है। वेनेवर, वेनेवर ऐसे लिखो, wherever, wherever the minus charge, wherever the minus charge on the conjugate base, on the conjugate base goes into resonance, goes into resonance, goes into resonance, all the carbons, all the carbons, all the carbons, very important, ठीक है, सिर्फ कार्बन्स की बात हो रही है, ऑक्सीजन नाइट्रोजन्स नहीं। All the carbons will have the hydrogen replaced by deuterium. All the carbons will have hydrogens replaced by deuterium. जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इसी चीज़ क्वेश्चन में लगाना चाहूँ तो ध्यान से देखना कैसे लगेगा। नेगेटिव resonance में कहाँ कहाँ जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जाएगा, लेकिन हम सिर्फ कार्बन को गिनेंगे। क्यों? बिकॉज लॉजिकल है ना, ये माइनस resonance के बाद ऑक्सीजन ही जा रहा है, जो इसके ऊपर बनेगा कीटो के टाइम पे वो इनॉल के टाइम पे इसके ऊपर चला जाएगा, ठीक है। इसलिए मैंने बोला है सिर्फ कार्बन्स ओनली, सिर्फ कार्बन्स ओनली। मेरे भाई ध्यान से देखिए, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है एंड यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, तो टोटल फोर हाइड्रोजन्स को रिप्लेसमेंट हो जाएगा। आया समझ? यहाँ पे देखिए तीन तीन, मतलब इन कार्बन में resonance के टाइम पे नेगेटिव बन रहा है, छः है, यहाँ पे छः हाइड्रोजन्स रिप्लेस हो जाएंगे आपके पास ड्यूटीरियम से, ठीक है। आ गया समझ ट्रिक क्या है? देखिए जैसे, और देखिए इसके अंदर फॉर एग्जांपल नंबर जेड, अब हम ट्रिक से सॉल्व करेंगे इसको, अब हम वो नहीं लगाएंगे पूरा का पूरा जो मेथड है आपके पास। में डीपीपी मिलेगी भाई, वो डीपीपी बिल्कुल ढंग से आपको कर लेनी है।
O D minus D two O prolong treatment excess सब जो है वो है। मैंने पूछा कि कितने ड्यूटीरियम लगेंगे, ध्यान से करना, जल्दबाजी मत करना। तो अगर आप सोच रहे हो सिक्स तो गलत है, करेक्ट आंसर बनेगा सेवन, बिकॉज पहले हम देखते हैं किस किस कार्बन पे नेगेटिव आएगा। इस पे आएगा, इस पे आएगा, इस पे भी तो आएगा ना मेरे भाई। तो तीन प्लस एक प्लस तीन, तो सेवन ड्यूटीरियम्स प्रेजेंट हो रहे होंगे। कैसा दिख रहा होगा मॉलिक्यूल वो भी बना देते हैं। जो मॉलिक्यूल दिखेगा वो हमारे पास, ठीक है, आई होप समझ आ रहा हो क्या। वैसे तो सिंपल ही है, कोई दिक्कत नहीं हो, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन करवाते हैं जेड वन, फिर एक और देते हैं Homework के लिए अच्छा वाला। क्या करना है इसको जेड वन को, फॉर एग्जांपल ये है double bond double bond double bond, यहाँ पे मिथाइल भी है। इसको हम रिएक्ट करवा रहे हैं O D minus D two O के साथ। प्रोलॉन्ग ट्रीटमेंट एक्सेस क्या बन रहा है, प्रोलॉन्ग ट्रीटमेंट एक्सेस क्या बन रहा है, ठीक है। तो वन सेकेंड हम ट्रिक लगाएंगे कि माइनस जहाँ जहाँ जाएगा उनको हम ले लेंगे। तो माइनस इधर से स्टार्ट होगा, आया समझ या नहीं आया? तो ऐसे बना लेते हैं, यहाँ पे होगा माइनस, इधर इधर, थोड़े तो नहीं कर रहे हम, इधर से इधर, इधर से इधर जाएगा, फिर ये माइनस, तो इधर से इधर, अब हो बनाते नहीं, इसको हम नहीं गिनेंगे बिकॉज ऑक्सीजन। तो गिन लीजिए सबके ऊपर कितना है, एक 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 शून्य, यहाँ पे शून्य है, तो यहाँ से हो जाएंगे तीन, यहाँ से इस वाले रिंग से हो जाएंगे दो, इस वाले रिंग से हो जाएंगे दो। यहाँ पे तो हाइड्रोजन नहीं, तो एंड वाले में हमारे पास three plus two plus two that is equal to seven deuteriums replace हो जाएंगे हाइड्रोजन, ठीक है। इसमें एक Homework क्वेश्चन ट्राई करिए, नंबर जेड टू, जिसका आंसर आपको कमेंट्स के अंदर देना है। क्वेश्चन में बोला गया find the mass difference between the reactant and the product. ये क्वेश्चन है, प्रोलॉन्ग ट्रीटमेंट है, एक्सेस में भी है, हमसे बोला गया है क्या प्रोडक्ट बन रहा है, क्या डिफरेंस हो रहा है मास, ठीक है। Thank you for watching everyone. Make sure आप वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर दीजिए इसका आंसर, सब्सक्राइब करिए चैनल को। ऑल द बेस्ट एवरीवन, जय हिंद।